Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग देखेंगे केमिस्ट्री में वन लाइनर। आज का टॉपिक है रेडियो सक्रियता, जो कि जेपीएससी, bpsc, यूपी ट्रिपल एससी, इसके अलावे स्टेट पीसीएस, स्टेट एग्जाम्स और एसएससी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। प्रश्न है, रेडियो सक्रियता की परिघटना की खोज किसने की थी? हेनरी बेकेरल ने। रेडियो सक्रियता किसका गुण है? नाभिक का। रेडियो सक्रिय परिवर्तन में भाग लेता है परमाणु के नाभिक में। किसी परमाणु के स्थायी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या होती है न्यूट्रॉनों की संख्या से कम। रेडियोधर्मिता की यूनिट है क्यूरी। रेडियोधर्मिता तत्व किसका उत्सर्जन करती है? अल्फा, बीटा, गामा किरण का। अल्फा, बीटा, गामा किरण की खोज किसने की? रदरफोर्ड ने। किस वैज्ञानिक ने गामा किरण की खोज की? रदरफोर्ड ने। कौन रेडियो सक्रिय किरण हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है? अल्फा किरण। नाभिक से निकलने वाले विकिरण में किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? गामा किरण की। अल्फा किरणें हैं आयन, एच ई आयन। अल्फा किरणों में उपस्थित आवेश है दो इकाई धन आवेश। बीटा किरणें बनी होती है ऋण आवेशित कणों से। किसके उत्सर्जन से समभारिक का निर्माण होता है? बीटा कण से।
किसके उत्सर्जन से किसी तत्व का परमाणु क्रमांक बढ़ता है? बीटा कण से।
किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? बीटा किरण में। इलेक्ट्रॉन का समरूप है बीटा कण। समान ऊर्जा की अल्फा किरणों की तुलना में बीटा किरणों में बंधन क्षमता अधिक होती है, क्योंकि बीटा किरणों का द्रव्यमान नगण्य होने से उनका वेग अधिक होता है। बीटा किरणें किस प्रकार का आवेश उत्पन्न करती हैं? ऋणात्मक। गामा किरणें हैं उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें। गामा किरणें क्या होती है? रेडियो सक्रिय पदार्थ द्वारा उत्सर्जित उच्च ऊर्जा उक्त किरणें होती हैं। किस किरण की वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? गामा किरणें की। किस किरण की आयन क्षमता सबसे कम होती है? गामा किरण की। किस किरण के आयनन क्षमता सबसे अधिक होती है? अल्फा किरण की। समस्त रेडियो एक्टिव पदार्थ क्षय होने के पश्चात किस में अंतिम रूप से बदल जाते हैं? सीसा में। किसकी वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? अल्फा किरण की। किस रेडियो एक्टिव तत्व का नाम उसके खोजकर्ता के देश के नाम पर रखा गया? पोलोनियम। कौन सा एक रेडियोधर्मी पदार्थ नहीं है? सोडियम।
नाभिकीय विखंडन के द्वारा श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए न्यूट्रॉनों का अन्वेषण करने हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? बोरॉन का। कौन सा एक रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? जर्कोनियम। रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है? जीवाश्म की आयु का। एक एक बीटा कण में उत्सर्जन से परमाणु संख्या तथा परमाणु द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है? परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि व परमाणु द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है। अल्फा कण के उत्सर्जन से परमाणु क्रमांक और परमाणु द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होता है? परमाणु क्रमांक में दो की कमी व परमाणु द्रव्यमान में चार की कमी होती है। Na सोडियम से बीटा उत्सर्जन के बाद बनने वाला पदार्थ है Mg मैग्नीशियम। यदि किसी विद्युत धर्मी पदार्थ की मात्रा को दोगुना कर दिया जाए तो रेडियोधर्मी क्षरण की दर होगी अपरिवर्तित रहेगी। रेडियोधर्मी पदार्थ का जीवन काल सत्तर दिन का है तो उसी पदार्थ का एक ग्राम कितने दिन बाद जीरो दशमलव दो पाँच ग्राम रह जाएगा एक सौ चालीस दिन बाद। एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु चार महीने है, ऐसे पदार्थ के तीन चौथाई भाग को क्षय होने में समय लगेगा आठ महीने का। वह प्रणाली क्या कहलाती है जो प्राग ऐतिहासिक पदार्थों का काल निर्धारित करने के लिए विघनाभिकता रेडियो एक्टिविटी का प्रयोग करती है? कार्बन काल निर्धारण। पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेटिंग से। रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है? जीवाश्म की आयु का। कृत्रिम रेडियो सक्रियता की खोज किसने की? एफ जोलियट और मैडम क्यूरी ने। यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने के लिए किस कण की जरूरत होती है? न्यूट्रॉन की। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? ऑटो हान ने। परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विखंडन पर। किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होती है? विखंडन से। कौन सा सौर ऊर्जा का स्रोत है? नाभिकीय संलयन। कौन सा नाभिकीय संयंत्र में मंदक का काम करता है? भारी जल। रक्त कैंसर बीमारी की रोकथाम के लिए प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक है कोबाल्ट सिक्सटी। कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर चिकित्सा में उपयोग होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है गामा किरणें। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर। एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु दस दिन है। इसका अभिप्राय है पदार्थ के तीन चौथाई भाग का विघटन बीस दिनों में हो जाएगा।
रेडियो धर्मी पदार्थ में किस दौरान कोई परिवर्तन नहीं होगा? गामा उत्सर्जन के समय। रेडियो तत्वों में से किसका उपयोग मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति मापन के लिए किया जाता है? रेडियो सोडियम का। अल्फा, बीटा और गामा की वेधन शक्तियां अपने अवरोही क्रम में किस क्रम में होंगी? इसको आपको सजा कर लिखना है कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे ताकि हमारा मोटिवेशन भी बना रहे। जय हिंद, जय भारत।